सो गाइस आज के फिर से नई वीडियो लेके। अगर आप राजस्थान वाले कैंडिडेट हैं तो आपके लिए आज बहुत अच्छा दिन है, आपको पता होगा, आइडिया होगा डेफिनेटली। अब तो आपने चेक भी कर लिया होगा कि आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है, कौन सा कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है। बट इसके रिगार्डिंग आपके मन में बहुत सारे डाउट्स चल रहे होंगे, वो क्लियर करेंगे इस वीडियो के अंदर। जैसे कि आपकी फ़ीस कितनी ले जानी है, डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से ले जाने हैं भैया, कोई कॉलेज नहीं मिला भैया, कॉलेज चेंज करना है तो क्या करना है भैया, क्या प्रोसीजर रहने वाला है, पूरा क्लियर करेंगे इस वीडियो के अंदर। आप लोग क्या करना है, आप लोग को वीडियो देखनी है एंड तक Share करना है दोस्तों के साथ में और दोस्तों के साथ में, Subscribe करना है चैनल को, आगे वीडियो को स्टार्ट करते कुछ नया सीखते हैं। तो बात कुछ ऐसी आपको दिख रहा होगा, मैंने अपने लैपटॉप की स्क्रीन खोल ली है, ठीक है ना। सबसे पहली बात है कि आज टेंथ ऑफ अगस्त है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो आज राजस्थान वाले बच्चों का seat allotment लेटर आ चुका है। बात कर लेते हैं कि भैया लास्ट डेट ऑफ रिपोर्टिंग क्या है, वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि बहुत बच्चों को मिस आउट हो जाती है भैया। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वो है, वो देख लेते हैं पहले। तो आपको जाना है, कुछ नहीं करना है, सिंपल आपको काउंसलिंग स्केड्यूल पे जाना है। क्लिक करेंगे उस पर अपन लोग, क्लिक करते हैं अपन को दिखेगा राउंड फाइव है। राउंड फाइव में आपको दिख रहा होगा अपना राजस्थान वाले बच्चों के लिए ही है राउंड, ठीक है। इसमें आपको दिख रहा होगा टेंथ ऑफ अगस्त को आपका seat allotment आ चुका है, जो कि आज की तारीख में आपका seat allotment आ गया होगा। सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त जो कि अपनी इस महीने की है, सत्रह तारीख है, इससे पहले आपको रिपोर्टिंग करानी पड़ेगी। अगर इसके अगर आप लेट हो जाते हैं तो आपकी रिपोर्टिंग कैंसिल करा दी जाएगी। अब बात करते हैं कि भैया ये तो हो गया भैया, क्लियर है भैया, हमने देख लिया सेवनटीन से पहले रिपोर्टिंग करानी है, मन में रखेंगे भैया, दिमाग में रखेंगे और करा के आ जाएंगे जल्दी से। बात करते हैं भैया कॉलेज अलॉटमेंट हुआ कैसे है भैया, कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है वो कैसे जाना जाए भैया। तो उसके लिए कुछ नहीं करना है आप लोगों को, आपको जाना है कैंडिडेट पैनल के अंदर, लेफ्ट सेक्शन दिख रहा होगा आप लोगों को डेफिनेटली, ठीक है ना। इसमें आपको दिख रहा होगा सेकंड ऑप्शन जिसका नाम है click here for college allotment for candidate of Rajasthan, ठीक है ना। इस पर क्लिक करेंगे, मतलब बहुत ईजी सी वो थी सब चीज़ें। अपना फॉर्म नंबर और पासवर्ड डालेंगे, अब जल्दी से मैं डाल देता हूँ आप लोगों के लिए। उसके बाद में डालते ही आपको कुछ नया इंटरफेस दिख रहा होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ जल्दी से अपने लॉगिन करके। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ अपना नया इंटरफेस खोल लिया है। जैसे मैंने लॉगिन पे क्लिक किया तो ऐसा कुछ आ रहा है, दिख रहा होगा आप लोग आप लोगों को कि यार जितेंद्र नाम का कैंडिडेट है, उसे कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, चॉइस एग्जॉस्टेड लिखा रहा है। इंस्टेड अगर आप मुझे कोई कॉलेज अलॉट हो जाता तो उसका नाम, उसका एड्रेस, उसकी जो ब्रांच मुझे अलॉट हुई है वो दिखाई जाती, ठीक है ना। जैसे कि अभी अभी नहीं दिखाई जा रही तो मुझे कोई भी कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है भैया, ऐसा क्यों लिखा आ रहा है चॉइस एग्जॉस्टेड भैया। सिंपल सी बात यह है कि अगर आपने अपनी choice filling करी थी ना, choice filling करी थी तो उसकी जो रैंक के हिसाब से, कट ऑफ के हिसाब से अगर आपके मार्क्स नहीं आ, आ पाए हैं तो डेफिनेटली चॉइस एग्जॉस्टेड लिखा आ रहा होगा। भैया आप क्या करें भैया, डर लग रहा है भैया कॉलेज नहीं मिल पाया तो भैया आपने तो बोला था मिल जाएगा। इसमें डरने की बात अभी भी नहीं है यार, मुझको लगता है कि आपने थोड़ी choice filling यार ऊंची नीचे रह गई अपनी, ठीक है ना, उसमें कोई डरने की बात नहीं है। अभी अपन को वेट करना पड़ेगा यार अपवर्ड मूवमेंट के लिए। भाई अपवर्ड मूवमेंट का क्या सीन है भैया, तो बात कुछ ऐसी जिन बच्चों को अभी चॉइस एग्जॉस्टेड लिखा आ रहा है उन लोगों को ऑटोमेटिकली यार कंसिडर किया जाएगा अपने अपवर्ड मूवमेंट के रिजल्ट्स के लिए। तो हार मत मानना कि भाई कॉलेज नहीं मिला है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जिन बच्चों को आज चॉइस एग्जॉस्टेड लिखा रहा है तो उनको अपवर्ड मूवमेंट में चांसेस है कि उनको को, कोई ना कोई कॉलेज मिल जाए। बाकी डरने की बात बिल्कुल भी नहीं है अभी, ठीक है। थोड़ा डर लगता है मुझे, समझता हूँ यार, थोड़ा डरने की बात भी है, बट यार चल रहा हो हो जाएगा, ठीक है।
अब बात करेंगे भैया फ़ीस कितनी रहने वाली है। तो फ़ीस का ऐसा चीज़ है कि यार वेरी करती है कॉलेज टू कॉलेज। मानते हैं अगर आप प्राइवेट कॉलेज में जा रहे हैं एडमिशन लेने तो डेफिनेटली आपको यार फर्स्ट सेमेस्टर की फ़ीस और कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ मनी ले जाना पड़ेगा। तो आप मान सकते हैं फिफ्टी हज़ार, फिफ्टी थाउजेंड के नियर पे आप पैसे लेके जाइएगा डेफिनेटली। कैश डेबिट कार्ड जो भी आप ले जा सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है। छोटी बातें हो गई कि भैया कैसे ले जाएँ, वो कुछ भी टेंशन वाली बात नहीं है। आप, आप डेफिनेटली कैसे भी लेके जा सकते हैं। बाकी अगर आपको हॉस्टल चाहिए, आपको हॉस्टल एट दिस मोमेंट चाहिए कि आपको जब जा रहे हैं रिपोर्टिंग कराने उस वक्त आपको हॉस्टल भी चाहिए तो उसके लिए अलग से फीस देनी पड़ रही होगी आप लोगों को, तो आप कॉलेज में बात कर लीजिएगा। तो मानते हैं कि अगर आप प्राइवेट कॉलेज में जा रहे हैं एडमिशन लेने के लिए, आपको कॉलेज मिला मिल गया है, ठीक है ना, S K I T, J C I T, Purnima, तो इनकी fees near by fifty thousand, definitely आपको फिफ्टी थाउजेंड कैरी करके लेके जाने पड़ेंगे अपने साथ में, ठीक है ना। ये रहने वाला है सीन, ठीक है। अब भैया चॉइस एग्जॉस्टेड लिखा आ रहा है भैया, अब क्या करना पड़ेगा भैया, हमें कुछ करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा भैया? कुछ नहीं करना पड़ेगा, अभी वेट करना है अपन को अपवर्ड मूवमेंट के रिजल्ट्स का, ठीक है, कि भैया हाँ कोई रिजल्ट भैया थोड़ा रिजल्ट, रिजल्ट का वेट तो करना पड़ेगा ना कि भैया कब रिजल्ट आएंगे चॉइस एग्जॉस्टेड के, कब हमको कोई कॉलेज अलर्ट हुआ है कि नहीं हुआ है, तो ये था अपना, ठीक है ना। अपवर्ड मूवमेंट में जो भैया हम मानते हैं कि भैया मानते हैं कि मुझे कॉलेज अलॉट हो गया भैया, एक्स कॉलेज अलॉट हुआ है, जब मानते हैं कि S K I T college allot हुआ है, बट मुझे भैया एम बी एम जोधपुर चाहिए, ठीक है ना। तो मैं choice filling में पहले एम बी एम भरा था, फिर एस के I T भरा था। अब मुझे कॉलेज चेंज करना है, एम बी एम में जाना है, तो क्या करना क्या करना पड़ेगा भैया? तो उसके लिए आपको अपवर्ड मूवमेंट में अप्लाई करना पड़ेगा, सिंपल सी बात ये है। तो भैया अपवर्ड मूवमेंट में अप्लाई करने के लिए पहले आपको रिपोर्टिंग करानी जानी पड़ेगी, ठीक है। पहले आप रिपोर्टिंग कराएंगे, आपको जो कॉलेज अलॉट हुआ है अभी के टाइम पर उसमें आप रिपोर्टिंग कराएंगे, रिपोर्टिंग करा के पूरी फीस वगैरह दे देंगे, फिर आप अपवर्ड मूवमेंट में अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है ना। उससे पहले ऐसा सोचेगा कि यार आपको यार अपवर्ड मूवमेंट पे अप्लाई करने का मौका दिया जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पहले आपको रिपोर्टिंग करानी पड़ेगी, फिर ही आप अप्लाई कर सकते हैं अपवर्ड मूवमेंट के अंदर। अब बात करते हैं कि भैया अगर मानते हैं कि अपवर्ड मूवमेंट पे मुझे भैया एस के I T मिला था भैया, फिर मुझे एम बी एम जोधपुर मिल जाएगा, तो भैया मुझे जाना पड़ेगा एस के I T को छोड़ के। तो डेफिनेटली अगर आपको अपवर्ड मूवमेंट में एस के I T की छोड़ के अगर एम बी एम मिल रहा है तो आपकी जो एस के I T वाली सीट है वो हाथ से चली जाएगी, ठीक है ना। फिर वापस नहीं आ सकते फिर कि नहीं यार मुझे एम बी एम पसंद नहीं आ रहा है, एस के I T में चलता है फिर से, ऐसा कुछ नहीं कर सकते। एक बार आप अपवर्ड के लिए अप्लाई कर दिया तो डेफिनेटली आपको जो कॉलेज अलॉट हुआ है आपके अपवर्ड के रिजल्ट्स के अंदर उसी में जाना पड़ेगा। अगर आपको कॉलेज अलॉट नहीं होता है अपवर्ड मूवमेंट के अंदर तो डेफिनेटली आपको जो कॉलेज पहला अलॉट हुआ था वही रहेगा, ठीक है ना। अब बात करते हुए इंटरनल स्लाइडिंग का क्या सीन है। इंटरनल स्लाइडिंग मानते हैं कि अगर आपको कोई कॉलेज मिल चुका है, जैसे कि मानते हैं S K I T college मिल चुका है आप लोगों को, उस पर आपको मैकेनिकल ब्रांच मिली है, भैया मुझे मैकेनिकल नहीं चाहिए, मुझे इलेक्ट्रिकल चाहिए, तो आपको choice filling ऐसी होनी चाहिए एस के I T के सी एस इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल मानते हैं अपन लोग, ठीक है ना। तो उसके बाद में आपको इंटरनल स्लाइडिंग के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है ना। इसके लिए भी पहले आपको यार अपनी रिपोर्टिंग करानी पड़ेगी जो आपको कॉलेज अलॉट हुआ है। सिंपल सी बात है, अगर आप अपवर्ड में अप्लाई करना है, इंटर्न, इंटरनल स्लाइडिंग के लिए अप्लाई करना है, दोनों में आपको यार रिपोर्टिंग करानी ज़रूरी है। रिपोर्टिंग करा लेना सत्रह से पहले, नहीं तो यार सब सारी चीज़ें हाथ से निकल जाएगी। अब बात करते हैं कि भैया रिपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स क्या क्या हैं। भैया रिपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में मैंने यार डिटेल वीडियो बना रखी है, उस पर कोई डरने वाली बात नहीं है कि भैया कोई डॉक्यूमेंट्स ले जाना है। सिंपल सी बात यह है, आपको आधार कार्ड की कॉपी ले जानी है, और अपना ओरिजिनल आधार कार्ड ले जाना है। टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट ले जानी है आपको, ठीक है ना। आपको कोई कैटेगरी में आते हैं, जैसे एस सी एस टी में आते हैं तो उसका सर्टिफिकेट ले जाना पड़ेगा आप लोगों को। अगर आपकी इनकम सर्टिफिकेट है तो आपको उसको भी ले जाना पड़ेगा। और आपका इस, आपका जो यार कैंडिडेट का जो अपना यार अपना ये है ना कॉलेज अलॉटमेंट लेटर आया है, इसको इसकी एक प्रिंट आउट करा के लेके जानी पड़ेगी आप लोग को दिखाने के लिए कि यहाँ पर जो कॉलेज मिला था, ठीक है। आपको अपने आपने रजिस्टर किया होगा कि choice filling वाला जो फॉर्म था ना आपका, उसके भी प्रिंट आउट ले जाना पड़ेगा। बाकी ये सब था, बाकी फ़ीस वगैरह ले जानी पड़ती है और कुछ नहीं है, सारा इंपॉर्टेंट, ठीक है ना, कॉलेज वालों के लिए। बाकी कुछ और डाउट्स हो, मुझे लगता है कि और डाउट्स चल रहे होंगे आपके मन में, अगर मैंने क्लियर नहीं किए हैं इस वीडियो के अंदर, ठीक है ना, तो आप मेरे से डेफिनेटली पूछ सकते हैं। वीडियो इतना ही रखते हैं यार, थोड़ा सा मुझे लगता है कि हाँ काफ़ी है अभी के लिए। कुछ डाउट्स हो रिगार्डिंग REAP की काउंसलिंग अपने जो फिफ्थ राउंड की है उसमें कुछ भी डाउट्स हो आपके अंदर तो डेफिनेटली पूछिएगा कमेंट्स के अंदर आके। अगर कुछ भी चल रहा है कि भैया नहीं भाई वो ये ये, तो मैं सब क्लियर कर रहे बहुत जल्द ही, कि डरने की बात बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको कॉलेज मिल चुका है तो कॉन्ग्रेचुलेशन, अगर नहीं मिल रहा है तो निराश नहीं होना है, अपवर्ड मूवमेंट का वेट करना है, सब मिल रहा होगा उसके अंदर भी, ठीक है ना। बाकी तो आई होप कि वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो Share कीजिएगा दोस्तों के साथ में और दोस्तों के साथ में, Subscribe कीजिएगा चैनल को। बाकी तो यार thanks for watching it till now.